हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का सामाजिक विज्ञान का जो पेपर है सात मार्च को होने वाला है, ठीक है। और जो पेपर आप सभी को हल करा रहे हैं, यही पेपर आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आने वाला है। तो आप इस पेपर का संपूर्ण हल देखिए और बोर्ड का एग्ज़ाम देने जाइएगा। देखिए यहाँ पे 2024 में जो सामाजिक विज्ञान का पेपर वायरल हुआ है, इसका यहाँ पे संपूर्ण हल देखने वाले हैं, ठीक है। ये सामाजिक विज्ञान का जो है, जो सेट है एफ सी है, ठीक है। देखिए आपको जो बोर्ड के एग्ज़ाम में जब पेपर मिलेगा, यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे अनुक्रमांक लिखना होता है आपका, ठीक है। और यहाँ पे इसके नीचे क्या करेंगे, अपना नाम लिख लेंगे। इस पेपर को हल करने के लिए जो आपके पास समय मिलेगा, तीन घंटा पंद्रह मिनट का टोटल समय मिलता है। इतने समय में आपको पेपर हल करना रहता है। और जो ये पेपर होगा आपका टोटल सत्तर नंबर को होगा। यहाँ पे इसके कुछ सामान्य निर्देश दिए गए हैं, ठीक है। इसमें से देखिए पहला निर्देश जो है, आपको प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट होगा इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए समय मिलता है। इसमें जो होता है सभी प्रश्न आपको करना अनिवार्य है। इसमें इस प्रश्न पत्र में दो खंड होंगे, खंड अ होगा और खंड ब होगा। खंड अ में बीस अंक के बीस बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, जिसे आपको क्या करना है, ओ एम आर सीट पर भरना रहेगा, ठीक है। बोर्ड के एग्जाम में आपको ओ एम आर सीट मिलेगा, वहाँ पे इसको आपको भरना रहेगा। इसमें ओ एम आर जो सीट मिलेगा, इस पर किसी प्रकार का इरेजर हुआ या वाइटनर हुआ या इस पर आदि किसी प्रकार का काट पीट आपको नहीं करना रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपका अगला निर्देश पढ़िएगा आप कि खंड ब जो होगा उसमें पचास अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा, फर्स्ट रहेगा वर्णनात्मक, सेकंड रहेगा। और इसमें आपको मानचित्र से संबंधित प्रश्न भी रहेंगे। आपको मानचित्र से संबंधित जो प्रश्न रहेंगे इसमें मानचित्र पर पूरा भर के आपको बताने वाले हैं, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा ये सब आपके कुछ निर्देश दिएंगे, इसको पढ़ लीजिएगा। जो मुख्य इंपॉर्टेंट जो निर्देश थे आप सभी को बता दिए हैं, पहले से जानते रहेंगे तो बोर्ड के एग्जाम में आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे स्टार्ट होता है खंड अ, ठीक है, जिसमें हम देखेंगे बहुविकल्पी प्रश्नों को, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है, आपका पहला नंबर का सवाल क्या है, ठीक है। देखिए पहला नंबर का सवाल है और प्रत्येक देखिए एक एक नंबर रहेगा, इसके बगल में दिया रहता है कि कौन से प्रश्न कितने नंबर का है, ठीक है। आपका सवाल क्या है कि फ्रांस की क्रांति कब हुई थी, ठीक है। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी, ऑप्शन है अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में, अठारह सौ सत्रह, सत्रह सौ नवासी और सोलह सौ पैंसठ। देखिए फ्रांस की जो क्रांति हुई थी सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, इसे याद रखिएगा। देखिए आपके सामने दूसरा नंबर का सवाल क्या है कि जूसेपी मेत्सिनी का संबंध था, यानी जूसेपी मेत्सिनी कहाँ के थे, इसका संबंध किससे था, ये बताना है आपको। पहला ऑप्शन है इटली के एकीकरण से संबंधित है, जर्मनी के एकीकरण से, इंग्लैंड के राष्ट्रवाद से, या फ्रांस के राष्ट्रवाद से, ठीक है। जोसेफी मेत्सिनी का जो संबंध था फ्रेंड्स, ठीक है, जोसेफी मेत्सिनी का संबंध इटली के एकीकरण से था। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, देखिए यहाँ पे तीसरा नंबर का सवाल आपका है कि हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन है, ठीक है। ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू थे, महात्मा गांधी जी थे, विनोबा भावे थे या बाल गंगाधर तिलक थे, ठीक है। तो इस पुस्तक का नाम आप याद रखिएगा कि हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक का नाम जरूर याद रखिएगा। तो इसके पुस्तक के लेखक का नाम है महात्मा गांधी जी, यानी महात्मा गांधी जी के द्वारा हिंद स्वराज पुस्तक लिखा गया है। समझ में आ गया। अगला नंबर का सवाल देखिए, ठीक है, निम्नलिखित में से किसने बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? यहाँ पे देखिए कौन सा सत्याग्रह है, बारदोली सत्याग्रह। इसका सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? महात्मा गांधी जी ने किया था, चंद्रशेखर आजाद, ज्योतिबा फुले या सरदार वल्लभ भाई पटेल। देखिए बारदोली सत्याग्रह जो किया गया था इसका नेतृत्व जो किया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए जितने भी प्रश्न करा रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर पढ़ लीजिए और इस पेपर का संपूर्ण हल करके ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। आपको यही सब प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलता है। पांचवा नंबर का सवाल देखिए कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, किसका कथन है? यानी किसने कहा था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है? इसका आपके सामने चार ऑप्शन है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया मेटरनिक, नेपोलियन, लुई फिलिप या चर्चिल। तो जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप का सर्दी जुकाम होता है, यह कथन जो था मेटरनिक का था। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर छठवां नंबर का देखिए, भारत में संघीय राज्यों की संख्या है। यहाँ पे क्या बताना है कि राज्यों की संख्या बताना है कि कितना है, सत्ताईस है, अट्ठाईस है, उनतीस है, तीस। तो वर्तमान समय में भारत में राज्यों की जो टोटल संख्या कितना है, अट्ठाईस है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा आपका। सातवां नंबर देखिए, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन सा है? ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश आपको बताना है। ऑप्शन में भारत, यूएसए, ग्रेट ग्रेट ब्रिटेन या रूस। ठीक है, तो सबसे बड़ा जो लोकतांत्रिक देश है आपका अपना देश है भारत देश, यानी कौन सा है? तो लोकतांत्रिक, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भारत है। अगला नंबर देखिए, आठवां नंबर का सवाल क्या है यहाँ पे देखिए, भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं हैं, टोटल भाषाएं कितनी हैं? ठीक है, तो देखिए इक्कीस है कि बाईस है, अट्ठारह है, पंद्रह है। तो टोटल भाषाएं भारत के संविधान में कितनी भाषाएं हैं? तो टोटल बाईस भाषाएं हैं। कितनी है? बाईस। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए नौवां नंबर का सवाल क्या है आपका, लोकतंत्र में शक्ति का स्रोत है। ठीक है, लोकतंत्र जो है इसमें शक्ति का स्रोत किसके पास है? तो जनता, संसद, प्रधानमंत्री या इसके अलावा राष्ट्रपति। ठीक है, तो लोकतंत्र में शक्ति का स्रोत कौन होते हैं? तो जनता होते हैं। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा आपका? सही होगा। अगला देखिए दसवां नंबर का, निम्नलिखित में से किस देश का विभाजन धर्म तथा जाति के आधार पर हुआ था? यानी धर्म और जाति के आधार पर किस देश का विभाजन हुआ था? बेल्जियम का, भारत का, युगोस्लाविया का या नीदरलैंड का। ठीक है, देखिए धर्म और जाति के आधार पर जो देश का विभाजन हुआ था वो हुआ था युगोस्लाविया का। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए ग्यारह नंबर का क्या है कि प्रति व्यक्ति आय को अन्य किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो देखिए प्रति व्यक्ति आय को किस नाम से जाना जाता है? औसत आय, राष्ट्रीय आय, व्यक्ति आय या उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, यहाँ पे देखिए प्रति व्यक्ति आय है ना, तो प्रति व्यक्ति आय को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो उसे औसत आय के नाम से जाना जाता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा आपका? सही होगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, देखिए यहाँ पे बारहवां नंबर का कि द्वितीय क्षेत्र को अन्य किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, द्वितीय क्षेत्र को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्र, खनन क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र या कृषि क्षेत्र। तो द्वितीय क्षेत्र को, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, द्वितीय क्षेत्र को जो दूसरा नाम है औद्योगिक क्षेत्र है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका? सही होगा। ठीक है, अगला देखिए, सेवाओं को किस क्रियाकलाप क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है? ठीक है, जो सेवाएं हैं उसको किस में रखा गया है? तृतीय क्षेत्र में, प्राथमिक, द्वितीय या सूचना प्रौद्योगिकी। देखिए यहाँ पे जो सेवाएं हैं इसे किस में रखा गया है? तो तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत सेवा को रखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। चौदह नंबर का देखिए, भारत का अधिकांश विदेशी व्यापार होता है, है? तो भारत का जो अधिकांश विदेशी जो व्यापार होता है किसके मार्ग के द्वारा होता है ये बताना है आपको। सड़क मार्ग से होता है, समुद्री मार्ग, रेल मार्ग या वायु मार्ग। तो देखिए जितने भी विदेशी व्यापार होते हैं वो समुद्री मार्गों के द्वारा ही होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका? सही होगा। अगला देखिए पंद्रह नंबर का सवाल आपका क्या है, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है पाँच अप्रैल, बाईस फरवरी, चौबीस नवंबर या चौबीस दिसंबर। ठीक है, तो राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है आपका चौबीस दिसंबर को मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए सोलहवां नंबर का क्या है सवाल आपका, इनमें से किस राज्य संघ राज्य क्षेत्र में काली मृदा पाई जाती है? यानी आपको सीधा सीधा बताना है कि काली मृदा कहाँ पर पाई जाती है। ऑप्शन है जम्मू और कश्मीर में पाया जाता है, राजस्थान में, महाराष्ट्र में या झारखंड में। जो काली मृदा पाई जाती है आपके महाराष्ट्र में पाया जाता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा।
अगला देखिए सत्रहवां नंबर का, एजेंडा 21 का संबंध किससे है? ठीक है, एजेंडा जो 21 है इसका संबंध किससे है? ओजोन क्षरण से है, वैश्विक तापन से है, जलवायु परिवर्तन, सतत पोषणीय या संधारणीय विकास से है। ठीक है, यहाँ पे बताना है आपको। ठीक है, यहाँ पे देखिए एजेंडा जो 21 था इसका संबंध संबंध जो था सतत पोषणीय विकास से संबंधित था। किससे था? सतत पोषणीय विकास से संबंधित। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 18 नंबर का सवाल क्या है आपका, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ग्रीन इंडिया मिशन किस वर्ष आरंभ किया गया था? ग्रीन इंडिया मिशन किस वर्ष आरंभ किया गया था? 2013 में, 2012, 2014 या 2011 में। ठीक है, तो देखिए जो ग्रीन इंडिया मिशन था आपका जो प्रारंभ किया गया था उन्नीस दो हज़ार चौदह में प्रारंभ किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। उन्नीस नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी फसल मुख्य रूप से जायद फसल का उदाहरण? जायद का फसल बताना आपको। देखिए जायद का फसल हुआ, खरीफ का, रबी का फसल, ये याद करके जाइएगा। ऑप्शन दिया धान, गेहूं, चना, तरबूज। देखिए यहाँ जायद की जो फसल है, यहाँ पे जायद के अंतर्गत तरबूज आ जाता है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, यहाँ पे धान को याद रखिएगा, ये खरीफ की फसल है। किसकी फसल है? खरीफ, खरीफ की है। गेहूँ रबी की फसल है, ये याद रखिएगा। ठीक है, इस प्रकार से, और चना भी आपके किसका है? रबी की फसल ही है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, सभी ऑप्शन आपको बता दिए। अब देखिए बीसवां नंबर का सवाल क्या है आपका कि अग अग्नेय चट्टानों में पाया जाने वाला खनिज है। अग्नेय चट्टान में कौन कौन सा खनिज पाया जाता है आपको बताना है। फास्फेट पाया जाता है, नमक, जस्ता, ठीक है, या ग्रेफाइट पाया जाता है। ठीक है, तो देखिए जो अग्नेय चट्टान होता है, अग्नेय चट्टान में आपका जस्ता पाया जाता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल आपका क्या है, अब यहाँ से स्टार्ट होता है खंड ब। क्या है यहाँ पे? खंड ब। अब वर्णनात्मक जो प्रश्न फर्स्ट है उसमें 80 शब्दों में आंसर देना है। और यहाँ पे देखिए जो प्रत्येक जो प्रश्न है चार चार नंबर का रहेगा। अब यहाँ पे जितने भी प्रश्न हैं इन सभी प्रश्नों को आपको बता देते हैं। इसके बाद जो मानचित्र वाले सवाल है आपको मानचित्र भर के बताते हैं। पहले इन सवालों को देख लीजिए और एक जगह लिख के इन प्रश्नों को जरूर आप तैयार कर लीजिएगा। देखिए आपका सवाल क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था पर आर्थिक महामंदी के पड़ने वाले प्रभाव का वर्णन कीजिए। अथवा दिया है कि वैश्विक आर्थिक महामंदी के कारणों का उल्लेख कीजिए। ठीक है, अगला प्रश्न आप देखिए, इस प्रश्न को जरूर तैयार कर लीजिएगा कि सत्याग्रह का अर्थ स्पष्ट कीजिए तथा गांधी जी के सत्याग्रह के विचारों का उल्लेख कीजिए। टोटल चार नंबर का। अथवा दिया है कि भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारणों का उल्लेख कीजिए। इस प्रश्न को आपको तैयार करना है। इसके अलावा देखिए तेईसवां नंबर का क्या है कि संसाधनों के अंधाधुंध प्रयोग ने अनेक समस्या पैदा कर दी है, समीक्षा कीजिए। अथवा में दिया है कि भारत में वन प्रबंध को कितने भागों में विभाजित किया गया है, इन इनकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, आपको मानचित्र वाले जो सवाल हैं अभी आपको हल करके बता रहे हैं। ठीक है, देखते रहिएगा।
चौबीस नंबर का देखिए, आर्थिक गतिविधियों से आप क्या समझते हैं, आर्थिक गतिविधियों का वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए। अथवा दिया है उपभोक्ता के कुल कितने अधिकार होते हैं, सभी अधिकारों के नामों का उल्लेख कीजिए। ठीक है, चार चार नंबर का सभी प्रश्न है। अब देखिए चार नंबर का यहाँ समाप्त होता है। अब स्टार्ट होता है वर्णनात्मक सेकेंड। उत्तर लगभग कितने शब्दों में देना, डेढ़ सौ शब्दों में देना है। ठीक है, पच्चीस नंबर का देखिए सवाल क्या है कि लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं, इसे उत्तरदायी, जिम्मेवार एवं वैध शासन क्यों माना जाता है। टोटल देखिए वर्णनात्मक जो प्रश्न रहते हैं प्रत्येक छह छह नंबर का रहता है। इसमें अथवा में दिया है कि लोकतंत्र के समक्ष क्या चुनौतियां हैं, भारतीय लोकतंत्र की दो प्रमुख चुनौतियों का वर्णन कीजिए। टोटल छह नंबर का। ठीक है, अब यहाँ छब्बीस नंबर का सवाल देखिए, छब्बीस नंबर का आपका सवाल क्या है, यहाँ पे देखिए इटली का एकीकरण कैसे हुआ, अथवा में दिया है कि जर्मन का एकीकरण कैसे हुआ। तो इन दोनों प्रश्नों में से जितने भी अथवा वाला सवाल रहते हैं उसमें दो प्रश्न देते हैं, दो प्रश्न में से एक ही प्रश्न आपको करना रहता है। जितने प्रश्न बताए इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, बोर्ड के एग्जाम में यही सब प्रश्न आने वाले हैं। ठीक है, अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अब अगला नंबर का आपका सवाल क्या है, इस सभी प्रश्नों को देखिए तैयार कीजिए। सत्ताईस नंबर का देखिए क्या है कि मृदा अपरदन क्या है, भारत में प्रचलित मृदा अपरदन के प्रमुख प्रकारों का वर्णन कीजिए। अलौह खनिज किन्हें कहते हैं, अलौह खनिज में किन किन खनिजों का शामिल किया गया है, स्पष्ट कीजिए। अट्ठाईस नंबर का आपका सवाल है जो तैयार करना है आपको कि मानव विकास सूचकांक को परिभाषित कीजिए, मानव विकास के घटकों का वर्णन कीजिए। टोटल छः छः नंबर का। अथवा हम देखिए आपका है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में अधिक रोजगार विकसित करने के माध्यमों को स्पष्ट कीजिए। टोटल छः नंबर का। देखिए यहाँ पे जितने भी लघु और दीर्घ उत्तरीय जितने भी प्रश्न थे आप सभी को बताए हैं, इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। यही प्रश्न सात मार्च को आने वाले हैं, तो आप सात मार्च को पहले से अपनी तैयारी अच्छे से कर लीजिए। अगला देखिए आपका मानचित्र से संबंधित सवाल स्टार्ट होते हैं। यहाँ पे मानचित्र वाले सवाल जो है आपको यहाँ पे भर के पूरा बकायदे बताते हैं, आप वीडियो को बस लास्ट तक देखा कीजिए। उनतीस का क देखिए क्या है कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र पृष्ठ तेरह पर या डॉट चिन्ह द्वारा सही दर्शाना है। तो यहाँ पे इससे मतलब नहीं, बस यहाँ पे देखिए यदि आप सही नाम लिखते हैं तो एक बटा के दो नंबर मिलेगा और सही अंकन मानचित्र पर करते हैं तो एक बटा के दो नंबर मिलने वाला। टोटल एक प्रश्न के लिए एक नंबर मिलेगा और मानचित्र से संबंधित जो बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आते हैं टोटल दस नंबर के आते हैं। ठीक है, तो आप इस दस नंबर को देखिए, जितने भी प्रश्न बता रहे हैं देखते रहेंगे तो आप दस नंबर एकदम पक्का कर सकते हैं। देखिए पहला नंबर का सवाल क्या है कि वह स्थान जहां नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ था। ठीक है, तो नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ पे हुआ था? तो आपको उत्तर पुस्तिका में प्रश्न नंबर डाल के यहाँ पे उत्तर आप लिख दीजिएगा कि नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था चंपारण में, चंपारण।
अब चंपारण है कहाँ पे? तो ये आपका पड़ता है बिहार में। चंपारण कहाँ पे है आपका? तो बिहार में। अब देखिए मानचित्र पे आप इसको भरेंगे कैसे, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए ये मानचित्र है और मानचित्र में देखिए ये पड़ता है आपका उत्तर प्रदेश, ये है आपका बिहार। बिहार में भरना है चंपारण। तो देखिए यहाँ से बाहर लीजिएगा और नाइन का कौन सा, देखिए नाइन नहीं उनतीस है ना, यहाँ पे देखिए क्या कौन सा प्रश्न है आपका, उनतीस का क है, क का पहला। तो जैसे भर रहे हैं देखिए उनतीस का, उनतीस का क है और क का पहला नंबर है और यहाँ पे भर दीजिएगा चंपारण। इस प्रकार से भरेंगे, सही से इसको दिखाएंगे तो पूरा का पूरा एक नंबर एग्जामिनर देगा, एक नंबर भी नहीं काटेगा ना, एक प्रश्न के लिए एक नंबर, पूरा एक नंबर इस पर मिलने वाला आपको है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, वह स्थान जहां सर्वप्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ था। इस प्रश्न को याद रखिएगा कि सविनय जो अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था, तो ये हुआ था आपका डांडी से। कहाँ से? डांडी। और ये डांडी पड़ता कहाँ पे है? तो गुजरात में पड़ता है ना। डांडी कहाँ पे है? गुजरात में। तो आपको प्रश्न का आंसर बताते समय आपको राज्य भी बता रहे हैं जिससे आपको मानचित्र भरने में सुविधा हो। अब देखिए अब गुजरात यहाँ पे देखेंगे कहाँ पे है, तो देखिए ये आपके सामने मानचित्र है, यह है आपका राजस्थान, ये है गुजरात, और गुजरात में पड़ता है डांडी। तो यहाँ से देखिए डांडी यहाँ पे पड़ता है, ये उनतीस क का सेकेंड नंबर है और यहाँ पे क्या भरना है आपको, डांडी भरना है, ठीक है। इसका आंसर क्या है, डांडी। तो सभी के सभी ने अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था, डांडी से हुआ था, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, वह स्थान जहाँ पर कांग्रेस के अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की थी। कहाँ से पूर्ण स्वराज की मांग किया गया था? तो ये किया गया था लाहौर से। कहाँ से? लाहौर, ठीक है। अब ये लाहौर से किया गया था। तो देखिए अब लाहौर कहाँ पे है? तो लाहौर इस समय वर्तमान समय पाकिस्तान पड़ता है। देखिए ये पाकिस्तान है और यहाँ पे ये पंजाब, पंजाब से यहाँ पे आपका लाहौर है। यहाँ पे क्या करेंगे, उनतीस का क का तीसरा नंबर है ना, तीसरा नंबर है, और यहाँ पे भर लीजिएगा लाहौर, लाहौर, ठीक। इस प्रकार से आप भर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, वह स्थान जहां जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। तो कहाँ पे हुआ था? ये प्रश्न बहुत ज़्यादा फेमस है, तो ये याद हो गया होगा। कहाँ पे हुआ था? तो अमृतसर, अमृतसर। और अमृतसर पड़ता कहाँ पे? पंजाब में। देखिए आपको पंजाब ये है और यहाँ पे आपको भरना है, तो इसको आप क्या कीजिए कि यहाँ से कीजिए ऐसे भर लीजिए। कौन सा है? उनतीस का क, और क का कौन सा नंबर है? क का आपका चौथा नंबर है, ठीक है। और यहाँ पे भर लीजिएगा अमृतसर, अमृतसर, ठीक है। यहाँ पे अमृतसर भर लिए। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, वह स्थान जहां दिसंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। यहाँ पे याद रखिएगा दिसंबर 1920 का है ना, और कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था कलकत्ता में। कहाँ पे? कलकत्ता में, कलकत्ता, कलकत्ता में। अब देखिए आप कलकत्ता है कहाँ पे, कहाँ भरेंगे? तो देखिए ये है आपका पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता है। तो यहाँ से आप ऐसे कीजिएगा और उनतीस का क, ठीक है, और यहाँ पे पाँचवा नंबर है ना इसका, पाँचवा नंबर यहाँ पे कलकत्ता भर लीजिए, कलकत्ता, ठीक है। देखिए जैसे बता, देखिए पांच प्रश्न हो गए ना, देखिए एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच। तो एक मानचित्र पे आपको टोटल पांच प्रश्न भरना रहेगा, दो मानचित्र मिलेंगे तो दोनों मानचित्र पे इस प्रकार से आपको भरना रहेगा, और जैसे भरें इसी प्रकार से भरते हैं तो पूरा का पूरा नंबर मिलने वाला है, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, उनतीस का ख है, पांच प्रश्न हो गया। अब उनतीस का ख देखते हैं। यहाँ पे देखिए कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में चिन्ह द्वारा नाम सहित सही नाम के लिए एक बटा के दो और सही स्थान के लिए एक बटा के दो नंबर मिलने वाला है। टोटल ये भी प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का रहेगा, पाँच पाँच प्रश्न है। पहला प्रश्न है कि गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य चिन्ह द्वारा, इस चिन्ह के द्वारा आपको दिखाना है कि गेहूं का बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, ठीक है। तो देखिए गेहूं का जो बड़ा उत्पादक राज्य दो राज्य हैं, उसमें से दोनों में से कोई दिखा देंगे तो आपको पूरा नंबर मिलेगा। एक होता है पंजाब है, एक क्या है पंजाब है, और एक क्या है आपका उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश, ठीक है। दोनों में से कोई भी दिखा देंगे तो आपको पूरा नंबर मिलने वाला है। तो देखिए यहाँ पे आपका ये पंजाब है और ये उत्तर प्रदेश, दोनों में से कोई एक दिखाना है बोर्ड की एग्जाम में, ठीक है। चलिए हम पंजाब यहाँ पे दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, उनतीस का ख है ना, कौन सा है, उनतीस का ख है, ख का ये पहला नंबर का है, और यहाँ पे भर दीजिएगा पंजाब, क्या भरेंगे पंजाब, ठीक है। और किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, डॉट के द्वारा ना, तो इस तरह करके ये गोला है तो गोला बना लीजिएगा, ये हो गया आपका, ठीक है। इस प्रकार से आपको दिखाना है बोर्ड के एग्जाम में। अगला देखिए क्या है, काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य त्रिभुज चिन्ह द्वारा दिखाना है, कौन सा चिन्ह रहेगा, त्रिभुज। तो देखिए आपका काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है, कर्नाटक है ना, तो यहाँ पे लिख लीजिएगा। देखिए ये जितने भी लिख रहे हैं आपको उत्तर पुस्तिका पर लिखना है ना, और यहाँ पे लिखिए कर्नाटक, कर्नाटक, कर्नाटक। अब देखिए भरना कैसे है, देखिए ये है आपका मुंबई, और मुंबई के नीचे देखेंगे मानचित्र पर तो ये है कर्नाटक, और ऐसे करके त्रिभुज बनाना है, देख लीजिए त्रिभुज के द्वारा है, हाँ त्रिभुज के द्वारा, तो इस तरह त्रिभुज बनाइएगा और गोला भरना तो इस तरह कर लीजिए। और यहाँ पे क्या लिखना है, उनतीस का ख, और ख का कौन सा सेकेंड वाला है ना, सेकेंड नंबर है, और यहाँ भर लीजिए कर्नाटक, कर्नाटक, ठीक है। इस प्रकार से आपको दिखाना है। अगला देखिए, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य चिन्ह द्वारा दिखाना है। मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य गुजरात है। कौन सा है, गुजरात। अब देखिए गुजरात को मानचित्र में कैसे दिखाएंगे, तो देखिए आपका गुजरात ये है ना, तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, ये इस तरह दिखाना मानचित्र, इसको ऐसे करेंगे, उनतीस का ख है, उनतीस का कौन सा नंबर है, ख है, और यहाँ पे तीसरा नंबर है, और यहाँ पे क्या दिखाएंगे आप, गुजरात। क्या भर लेंगे यहाँ पे, गुजरात भर लीजिएगा, ठीक है, इस प्रकार से भरना है आपको। अगला प्रश्न देखिए कि उत्तर दक्षिण गलियारे का टर्मिनल स्टेशन चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो उत्तर दक्षिण गलियारा दिखाना है, तो देखिए पहले ये पता होना चाहिए कि है कहाँ पे उत्तर दक्षिण गलियारा। ये पड़ता है आपका श्रीनगर, कहाँ पे है, श्रीनगर। और श्रीनगर किस में पड़ता है, तो जम्मू कश्मीर में। इसको याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर में पड़ता है। कहाँ पे ये है, जम्मू कश्मीर में, ठीक है। यहाँ पे पूरा देखिए सवाल, ये पड़ता है जम्मू कश्मीर में। अब देखिए मानचित्र में आप देखेंगे तो ये है आपका इधर वाला जम्मू कश्मीर, और किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, इस चिन्ह के द्वारा ना। तो देखिए आप पूरा ऐसे बड़ा सा गोला बना लीजिएगा, और इधर कौन सा दिखाएंगे, उनतीस का ख, और ये कौन सा नंबर है, चौथा नंबर है ना, चौथा नंबर, और यहाँ पे भर लीजिएगा श्रीनगर, श्रीनगर, ठीक है। तो उत्तर दक्षिण गलियारा हो गया आपका श्रीनगर में। और लास्ट प्रश्न देखिए ये क्या है आपका, खनिज तेल का सबसे बड़ा उत्पादक, उत्पादन वाला राज्य वाई चिन्ह द्वारा दिखाना है ना। तो देखिए आपका खनिज तेल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो ये है आपका मुंबई। क्या है, मुंबई, ठीक है, मुंबई कहाँ पे है, मुंबई। अब देखिए मुंबई कहाँ पे है, तो देखिए ये पूरा महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में देखिए यहाँ पे किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, वाई चिन्ह के द्वारा। तो इस प्रकार से आप वाई की तरह बना लीजिएगा, और यहाँ पे इसको बाहर दिखा सकते हैं कि उनतीस का ख, और ये लास्ट प्रश्न है, और यहाँ मुंबई लिख लीजिएगा, मुंबई, ठीक है, ये मुंबई और हाई भी लिख सकते हैं, मुंबई हाई, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार से आप मानचित्र भरेंगे तो टोटल का देखिए पांच प्रश्न ये भरे हैं और एक मानचित्र था उस पर टोटल पांच प्रश्न भरे हैं। इस प्रकार से यदि बोर्ड के एग्जाम में भरते हैं तो टोटल पाँच का पाँच नंबर आपको मिल जाएगा। देखिए जितने भी सेट आपको सामाजिक विज्ञान के पेपर का हल करा रहे हैं, ठीक है, एक प्रकार का समझ लीजिए कि आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए वायरल प्रश्न है। जितने भी प्रश्न आप सभी को करा रहे हैं उतने प्रश्न आप कर लेते हैं तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में आपको हंड्रेड परसेंटेज की गारंटी देते हैं कि आप नाइन्टी फाइव परसेंटेज लाने से कोई नहीं रख, रोक सकता है। बस जितने प्रश्न करा रहे हैं उन सभी प्रश्नों को आप देखा कीजिए और उन प्रश्नों को आप प्रैक्टिस जरूर कीजिए। बहुविकल्पीय हुआ, मानचित्र वाला सवाल हुआ, लघु उत्तरीय हुआ, दीर्घ उत्तरीय हुआ, जितने भी प्रश्न हैं उन प्रश्नों को जरूर आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट का आपको जो वायरल पेपर है आप सभी को हल करा रहे हैं, उन सभी पेपरों का संपूर्ण हल आप देखा कीजिए और संपूर्ण पेपर को हल किया कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए।